आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
यहाँ पर हमसे कहा गया है क्वेश्चन में कि हमारे पास वाइट फ्लावर्स वाला एक mirabilisplant है, उसका जीनोटाइप दे रहे हैं, दोनों स्मॉल आर यहाँ पर दिए हुए हैं, और इसको अगर हम क्रॉस करते हैं रेड कलर वाले प्लांट से जिसका जीनोटाइप इस तरह से दोनों कैपिटल आर वाला है, तो इनकी एफ टू जनरेशन में, यानी नेक्स्ट टू नेक्स्ट जनरेशन जो ऑब्टेन होगी, सेकेंड फीलियल जनरेशन, उसमें 120 प्लांट्स में से कितने कौन से कलर के होंगे, ये हमें दिए गए ऑप्शंस को देख के बताना है। तो mirabilisplant को ही कॉमनली फोर ओ क्लॉक के नाम से भी जाना जाता है। और अगर हम अपने ट्रेडिशनल इनहेरिटेंस के लॉज की बात करें तो मेंडल के लॉज के अनुसार तो किसी भी कैरेक्टर की, किसी भी एक ट्रेट की इनहेरिटेंस किसी एक फैक्टर के, यानी किसी एक सिंगल जीन के कंट्रोल में होती है, और इस जीन के स्लाइटली दो ऑल्टरनेटिव फॉर्म्स, दो डिफरेंट फॉर्म्स हो सकते हैं जिन्हें आज हम अलील्स कहते हैं। इनमें से एक डोमिनेंट होती है जो हमेशा ही खुद को एक्सप्रेस करेगी, और दूसरी रिसेसिव एलील जो डोमिनेंट एलील के प्रेजेंस में सप्रेस हो जाएगी। तो मेंडल के लॉ ऑफ डोमिनेंस के अनुसार तो इनहेरिटेंस एक जीन के कंट्रोल के अंडर होनी चाहिए और इसकी दो एलील्स हमको मिल सकती हैं। मगर जब मेंडल के वर्क के बाद साइंटिस्ट ने कई सारे ऑर्गेनिजम्स में डाइवर्स नेचुरल ऑब्जर्वेशंस की, तो हमें पता लगा कि हमेशा ही मेंडल के लॉज के अनुसार इनहेरिटेंस नहीं चलती है। और इसी तरह की कुछ कंडीशन हम mirabilis jalapa में फ्लावर कलर में देखते हैं। ये लॉ ऑफ डोमिनेंस के अनुसार नहीं होता, ऐसा नहीं है कि कोई एक एलील है जो पूरी तरह से डोमिनेंट है, दूसरी एलील पूरी तरह से रिसेसिव है। और इसमें हम देखते क्या है कि हमारी होमोजाइगस डोमिनेंट कंडीशन में जब दोनों कैपिटल आर हैं तो रेड कलर के फ्लावर्स प्रोड्यूस हो रहे हैं, फिर दोनों स्मॉल आर जब हैं तो वाइट कलर के फ्लावर्स प्रोड्यूस होंगे। लेकिन इनको अगर आपस में क्रॉस कर दिया जाए दोनों प्लांट्स को, तो दो प्योर प्लांट्स हमने लिए, एक प्योर रेड और एक हमारा प्योर वाइट, इनको आपस में क्रॉस किया तो पहली जनरेशन जो हमें मिलेगी हमारी एफ वन जनरेशन, उसमें तो हम देखेंगे कि हमें केवल एक ही तरह का जीनोटाइप और एक ही तरह का फिनोटाइप ऑब्टेन होगा। ये हमारे सारे के सारे हेट्रोजाइगोट्स होंगे यहाँ पे। और हेट्रोजाइगस कंडीशन में वैसे कायदे से लॉ ऑफ डोमिनेंस के अनुसार तो हमारा जो डोमिनेंट फिनोटाइप है, रेड फ्लावर कलर है, वो अपीयर होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर ऐसा होता नहीं है। और हम देखते हैं कि एक नॉन यूनिफॉर्म टाइप का दोनों पेरेंट्स के बीच में एक तरह से कह सकते हैं इंटरमीडिएट कंडीशन वाला हमें फिनोटाइप मिलता है। तो ना तो रेड होते हैं ना वाइट होते हैं, इनमें हमें दोनों तरह के पिगमेंट नज़र आते हैं। इसके बाद हम बात करें अगर एफ टू जनरेशन की, यानी जो हमें हाइब्रिड्स हमारी एफ वन जनरेशन में मिले थे उन्हीं को हमने आपस में सेल्फ पॉलिनेट कर दिया, तो इनकी जब सेल्फिंग की, इससे हमें अलग-अलग तरह के जीनोटाइप और फिनोटाइप मिल सकते हैं। देखा जाता है कि इस तरह के मोनोहाइब्रिड क्रॉस में हमें जीनोटाइप का रेशियो Characteristic one is to two is to one का मिलता है। और यहाँ पर one is to two is to one के रेशियो में कौन से कौन से जीनोटाइप्स होंगे? एक तो हमें डोमिनेंट होमोजाइगस कंडीशन मिलेगी, एक रिसेसिव होमोजाइगस कंडीशन मिलेगी और चार में से दो ऑफस्प्रिंग में यानी फिफ्टी परसेंट ऑफस्प्रिंग में हेट्रोजाइगस कंडीशन होगी। तो यहाँ पर हम देखते क्या है कि हमारा ये वाला तो वाइट कलर के फ्लावर्स प्रोड्यूस करेगा, ये वाला जीनोटाइप जो है, लेकिन बाकी दोनों जीनोटाइप्स हम देखेंगे नॉन यूनिफॉर्म टाइप के फ्लावर्स प्रोड्यूस करते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि एक तो माना जाता है कि फोर ओ क्लॉक प्लांट्स में, मिराबिलिस के प्लांट्स में सिर्फ एक जीन नहीं है जो कि कंट्रोल कर रही है फ्लावर के कलर को, दूसरी जीन्स के साथ भी ये इंटरेक्शन करती है जो कि इसके एक्सप्रेशन को मॉडिफाई कर सकते हैं। तो इस तरह की जीन इंटरेक्शंस होती हैं जिसकी वजह से फ्लावर कलर वाली जीन का एक्सप्रेशन अलग तरीके से हो जाता है। इसके अलावा कई सारे प्लांट की सराउंडिंग्स में भी फैक्टर्स होते हैं जो कि फ्लावर कलर को अफेक्ट कर सकते हैं। कौन से कौन से फैक्टर्स होते हैं? सॉइल में किस तरह की कंडीशंस हैं, सनलाइट, इसके बाद में पीएच, ये सारी चीज़ें भी फ्लावर कलर को चेंज कर सकती हैं। तो इसमें हम देखते यही हैं कि हमारे होमोजाइगस रिसेसिव कंडीशन में इस वाले जीनोटाइप में तो वाइट कलर के फ्लावर्स प्रोड्यूस होंगे, लेकिन बाकी दोनों टाइप की कंडीशन में, चाहे होमोजाइगस डोमिनेंट हो चाहे हेट्रोजाइगस कंडीशन हो, हम देखते हैं कि फ्लावर कलर नॉन यूनिफॉर्म हो जाता है। कभी-कभी पूरी तरह से रेड भी नहीं रहता, मजेंटा की तरफ चला जाता है या येलो या ऑरेंज शेड्स में जो है फ्लावर्स प्रोड्यूस होते हैं। और इसका रीज़न यही है कि जीन इंट्रैक्शंस भी होती हैं और एनवायरमेंटल फैक्टर्स भी फ्लावर कलर को चेंज कर देते हैं। तो फ्लावर के अंदर जो पिगमेंटेशन होती है, क्योंकि वो कई फैक्टर्स के कंट्रोल के अंदर है, इसीलिए सिर्फ हमारे दोनों जब स्मॉल आर होंगे तब तो वाइट कलर के फ्लावर्स प्रोड्यूस होंगे, लेकिन बाकी किसी जीनोटाइप में हम पक्का नहीं कह सकते कि फ्लावर की पिगमेंटेशन किस पैटर्न में होगी। तो यहाँ पर हमारे चार में से एक ऑफस्प्रिंग तो वाइट कलर के फ्लावर्स शो करेंगे, लेकिन बाकी सारे के सारे 120 अगर बोला हुआ है तो इसमें से वन फोर्थ हमारे 25% यानी 30 फ्लावर्स जो होंगे वो वाइट कलर के होंगे, लेकिन बाकी 90 जो प्लांट्स बचे इसमें हमें नॉन यूनिफॉर्म पिगमेंटेशन फ्लावर्स के अंदर मिलेगी। तो करेक्ट आंसर हम ऑप्शन बी कर देंगे। हमारे एफ टू जनरेशन में किसी भी मोनोहाइब्रिड क्रॉस के अंदर हमें जो one is to two is to one का रेशियो मिलता है उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, 90 नॉन यूनिफॉर्म कलर के और 30 वाइट कलर के फ्लावर्स वाले हमें यहाँ प्लांट्स मिलेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।